शिक्षण अभिरुचि यानी टीचिंग एप्टीट्यूड की प्रिपरेशन को मजबूत बनाकर teaching से संबंधित किसी भी परीक्षा को आसानी से क्रैक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए यूर सिलेक्शन से और यूट्यूब चैनल को। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गंगा प्रकाश वैश्विक और आज लेकर आया हूं शिक्षण अभिरुचि से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उनके आंसर जो कि कई बार परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। आपसे निवेदन है कि आप अंत तक इस वीडियो को अवश्य देखें और प्रश्नों को ध्यानपूर्वक देखें ताकि आप आने वाली परीक्षाओं में टीचिंग एप्टीट्यूड यानी शिक्षण अभिरुचि से संबंधित किसी भी प्रश्न को आसानी से हल कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इस वीडियो में मैं प्रश्न को बाइलिंगुअल यानी इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में एक्सप्लेन करूंगा। पहले के दो वीडियो में मैं इस प्रश्न पत्र से संबंधित दो वीडियो अपलोड कर चुका हूं। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उन वीडियो के लिंक पर क्लिक करके उन्हें देख सकते हैं। आज का पहला प्रश्न है, अधिगम के बारे में पूरी जानकारी इंगित करने वाले वक्र को कहा जाता है। इंग्लिश में कहेंगे the curve indicating complete information about learning is called. इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, एस आकार वक्र। डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी एस शेप्ड कर्व। तो अधिगम यानी लर्निंग के बारे में पूरी जानकारी इंगित करने वाले वक्र को कहा जाता है एस आकार वक्र। अगला प्रश्न है प्रश्न number 26, what is not essential for measurement of learning. Hindi में यदि हम बात करें तो अधिगम मापन करने के लिए क्या आवश्यक नहीं है, यहाँ पर पूछा गया है नहीं है, यानी इज नॉट. प्रश्न को ध्यान से पढ़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, शिक्षण की युक्तियों का पता लगाना, यानी to know tactics of teaching. तो अधिगम मापन करने के लिए शिक्षण की युक्तियों का पता लगाना जरूरी नहीं है, बाकी ये तीन जरूरी हैं, यानी परीक्षाओं की वैधता ज्ञात करना, परीक्षाओं की विश्वसनीयता ज्ञात करना, विद्यार्थियों द्वारा अर्जित कौशलों को ज्ञात करना। To know validity of examination, to know reliability of examination, to know acquired skills of the student. तो ये तीन ऑप्शन सही होंगे, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है आवश्यक नहीं है, तो उत्तर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, प्रश्न नंबर 27, प्रश्न है बुद्धि परीक्षणों का प्रयोग किया जाता है। बुद्धि परीक्षणों का प्रयोग किया जाता है, intelligence tests are used for. इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी, यानी ऑल ऑफ द एबव। तो बुद्धि परीक्षण का प्रयोग किया जाता है विद्यालय में छात्रों का समूह विभाजन करने में, निर्देशन के प्रयोजन के लिए, चयन करने के प्रयोजन हेतु, यानी grouping the students in school, guidance purpose, selection purpose. तो इस प्रकार ऑल ऑफ द एबव यानी उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। तो इंटेलिजेंस टेस्ट यानी बुद्धि परीक्षण करना इसलिए आवश्यक होता है ताकि आप बच्चों में छात्रों का समूह विभाजन करने में आसानी हो, निर्देशन के उद्देश्य से और चयन करने के उद्देश्य से। तो इस प्रकार ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, प्रश्न नंबर 28। इस प्रश्न में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा उद्दीपन परिवर्तन कौशल का तत्व नहीं है। इंग्लिश में यदि बात करें तो which of the following is not the element of stimulus variation skill. प्रश्न को ध्यान से पढ़ना जरूरी है। यहाँ पर पूछा गया है कौन सा उद्दीपन परिवर्तन कौशल का तत्व नहीं है। उद्दीपन परिवर्तन कौशल यानी स्टिमुलस वेरिएशन स्किल का एलिमेंट नहीं है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, विन्यास प्रेरण यानी सेट इंडक्शन, ये नहीं है। बाकी संचलन यानी मूवमेंट, हाव भाव जिसे जेस्चर कहते हैं, वाक स्वरूप परिवर्तन यानी चेंज इन वॉइस, ये तीनों इंपॉर्टेंट हैं उद्दीपन परिवर्तन कौशल के लिए। लेकिन विन्यास प्रेरण यानी सेट इंडक्शन नामक तत्व जरूरी नहीं है। तो जैसे यहाँ विन्यास प्रेरण है, संचलन है, वाक स्वरूप परिवर्तन है, हिंदी थोड़ा सा शिक्षण अभिरुचि में डिफिकल्ट पड़ती है, इसलिए आपको इन प्रकार के प्रश्नों को हल करते समय अंग्रेजी जरूर देखनी है, क्योंकि इंग्लिश में आप आसानी से प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, विन्यास प्रेरण, या इंग्लिश में कहें तो सेट इंडक्शन। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, एक शिक्षक अपनी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की योजना बनाते समय ध्यान में रखता है। यानी जब एक टीचर अपनी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की प्लानिंग करता है तो क्या ध्यान में रखता है। A teacher plans his teaching learning process keeping in view. तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option C, both A and B, यानी दोनों ए एवं बी। निर्मित उद्देश्य मानव एवं भौतिक संसाधन, यानी the objectives formulated the human and physical resources. तो ऑब्जेक्टिव क्या है, यानी निर्मित उद्देश्य क्या है, और मानवीय और भौतिकीय संसाधन क्या क्या हैं, इनको ध्यान में रखेगा एक शिक्षक अपनी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस अर्थात शिक्षण अधिगम प्रक्रिया से संबंधित योजना बनाते समय। तो इस प्रकार ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो मुझे लगता आप इस प्रश्न को समझ चुके होंगे। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीस स्क्रीन पर, आप अपने विद्यार्थियों में मुख्य तौर पर स्व अनुशासन किस प्रकार विकसित करेंगे, यानी सेल्फ डिसिप्लिन्ड कैसे विकसित करेंगे। How will you mainly develop self discipline among your students, यानी अपने बच्चों में, अपने विद्यार्थियों में आप मुख्य तौर पर स्व अनुशासन कैसे विकसित करेंगे। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, उनको उत्तरदायित्व देकर, गिविंग देम रिस्पॉन्सिबिलिटीज। यानी जब आप अपने विद्यार्थियों को यानी अपने छात्र छात्राओं को जिम्मेदारियां दोगे, उत्तरदायित्व दोगे, तो उनमें सेल्फ डिसिप्लिन निर्मित हो जाएगा। तो कोई बच्चा अगर बिगड़ा है, जैसे आपने उसे मॉनिटर बना दिया या को मॉनिटर बना दिया या उसको कोषाध्यक्ष बना दिया, किसी खेल की टीम का कैप्टन बना दिया, तो उससे उनके अंदर उत्तरदायित्व यानी जिम्मेदारी आ जाती है और फिर वो सेल्फ डिपेंड और सेल्फ अनुशासन में आ जाते हैं। फिर जब उनमें स्व अनुशासन आएगा तो वो स्वयं सुधर जाएंगे। तो इस प्रकार से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और टीचिंग एप्टीट्यूड से संबंधित प्रश्नों को हल करते समय प्रश्नों को ध्यान से आपको पढ़ना चाहिए। दो प्रश्न और हल करते हैं। ये प्रश्न एसएसटी से संबंधित है। प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य ऑब्लिक राज्य में द्विसदनात्मक विधायिका है? Which of the following state slash states has slash have bicameral legislature. द्विसदनात्मक मतलब होता है दो सदन। जैसे केंद्र में लोकसभा और राज्यसभा है, उसी प्रकार भारत के कुछ राज्य में द्विसदनात्मक विधायिका है, जिसमें एक होता है विधानसभा और एक होती है विधान परिषद। जैसे लोकसभा है तो वैसे राज्य में विधानसभा, और जैसे राज्यसभा है वैसे राज्य में विधान परिषद होती है। लेकिन भारत के कुछ ही राज्यों में द्विसदनात्मक विधायिका है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी, जैसे कर्नाटक, जम्मू एंड कश्मीर, महाराष्ट्र, इन तीन राज्यों में यहाँ पर है। इसके अतिरिक्त अब जम्मू कश्मीर इसका ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि जम्मू और कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश बन चुके हैं, तो इस प्रकार इस प्रश्न में अब कर्नाटक और महाराष्ट्र सही उत्तर होगा। बाकी और भी राज्य हैं जैसे उत्तर प्रदेश है, बिहार है, इनमें भी द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका है। तो आपको ये ध्यान में रखना चाहिए, जहाँ पर विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है, उन्हें कहेंगे द्विसदनात्मक विधायिका। अगला प्रश्न और आज का आखिरी प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति आरंभ हुई। The revolt of 1857 AD was started on. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, 10 मई को, यानी टेंथ मई। तो 10 मई अठारह सौ सत्तावन को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई थी, आरंभ हुई थी और ये भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत मानी जाती है, जिसमें कई क्रांतिकारियों ने अपना योगदान दिया और यहाँ से फिर भारत में आज़ादी के लिए एक चिंगारी शुरू हुई। तो आज की वीडियो में इतना ही। मुझे लगता है ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। ये 2016-17 में जो lt का पेपर Uttarakhand में हुआ था उससे संबंधित शिक्षण अभिरुचि यानी टीचिंग एप्टीट्यूड के प्रश्न और उनके आंसर हैं। 30 प्रश्न हैं और इनको मैं 3 वीडियो में लेकर आया था। तो इससे पहले 2 वीडियो आ चुके हैं, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उन वीडियो के लिंक पर क्लिक करके उनको ध्यानपूर्वक देखें। और कभी भी शिक्षण अभिरुचि से संबंधित प्रश्न को हल करते समय प्रश्न को ध्यान से पढ़ना चाहिए, उसमें पूछा क्या गया है, हाँ है, नहीं है, या किस प्रकार से प्रश्न की भाषा है, और अंग्रेजी माध्यम में प्रश्नों को अवश्य देखना चाहिए ताकि आप हर परीक्षा को आसानी से क्रैक कर सकें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, बने रहिए गंगा प्रकाश यूएसपी के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, थैंक यू।